अब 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 आज की इस वीडियो में 5-axis मिलिंग श्टार्ट कर रहा हूं तो यह मेरे एक नॉर्मल पार्ट है इसको मैं 5-axis मशीन पर मशीनिंग करेंगे इसमें इंडेक्सिंग के द्वारा और इस जो इंगल है इसको ना तो हम 3D से करेंगे और ना ही है इसको हम 2D profile of resources टेपर को बनाएंगे 5-axis मशीन पर सब्सक्राइब के अंदर आते हैं नियू मिलिंग और यहां से मैं कि करता हूं इसको मशीन सेलेक्सिंग यहां मैंने इसको कोडिनेट सिस्टम यहां पर टॉप सेंटर ऑफ मोडल बॉक्स इस पर सेलेक्ट किया इस सेंटर में कोडिनेट बन गया एक इसके बाद इसको करते हैं ऐसे और स्टॉक डिफाइन करते हैं अब यहां पर बॉक्स इसमें मैट्रियल एक एक हम देते हैं इसमें एक एक में हर जगा मैट्रेल है और नीचे के तरफ जीरो है इसके बाद ओके करते हैं यहां से और फाइव एक्सल में सबसे ज़रूरी चीज़ है वह है मसीन सेटप तो अभी हम देखना चाहते हैं कि हमारी जो जॉब है वह मसीन पर किस तरह लगा हुआ है तो हम क्या करेंगे यहां सेटप पर जाएंगे राइट क्लिक जिए और उसके बद मसीन सिमिलेशन जबी दिखाएगा जब मसीन सिमिलेटर हमारे पास होगा उसको मसीन सिमिलेशन करते हैं कि यहां से मसीन होजिंग में सोग कर देता हूं अभी इसको देख रहे हैं यह 586 मसीन है डियम जी का इसमें यह Z-axis है यह X-axis Y-axis और ए लेफ्ट डॉर यह राइट डॉर और यह बी एक्सिस और इधर है सी एक्सिस यहां पर यह सी एक्सिस अभी इसमें आप देख रहे हैं जो पार्ट है हमारा वो बेड़ के अंदर गुसा हुआ है हाल है को बेड़ पर साही से रखने के लिए हम क्या करेंगे हम इसको लोउज करें गए और यहां राइट क्लिक शेटप पे करेंगे एडिट और उसके बाद जोब की जितनी भी हाइट होगी वहां हम जेड में यहां पर पलस में वेलो देंगे इस जोब की हाइट तो मैंने 100 यहां पर डाल दिया इसको अब हम यहां पर सिमिलेट मसीजन सिमिलेशन अब देख रहे हैं यह हमारा बेट से बाहर निकल गया बिल्कुल बेट के ऊपर रखावाए जोब हमारा अब अगर जो आपका जॉब फ्रॉब से इदर उदर लगा दिया आपने तो जितना भी सिप्ट है वह मेजर करके इस सेटप बेड लूब में डालना है अब हम इसके उपर टूल पात बनाते हैं तो अब उसी से इसका टूल पात बनाएंगे शर्च पर फेस करते हैं अब फेस्ट अप्रेशन लेया है मैंने उसको टूल है से लेक्ट है अधी मिलिंग टूल फेस्ट मिल पचास स्यम का मैंने फेस्ट मिल ले लिया उसको लेवल एकम बाय स्टॉक ले लिए इसने उसको टेप्ट एकम ही आएगा इसका एकनोलजी कुछ नहीं करना लिंक में हम टैंजर रखते हैं सेमेज और इसको जिग जैक उसके बाद सेवेंट कल्कुलेट इसको हम सिम्मिलेट करते हैं मसीन सिम्मिलेशन कि यहां से में मैं सीन होजिंग आएट कर देता हूं इसके बाद हमें इसको रण करेंगे आएट कि यह चलने चालो हो गया कि आप इसको यहां से चला सकते हैं पॉस्ट करके यह इस्क्रॉल बटन को आप नीचे उपर गुमाएंगे यहां से चलेगा यह बीच में इसलिए नहीं दिखा रहा है क्योंकि खाली दिखा रहे है क्योंकि मैंने वोल्डर डिफाइन नहीं किया है यहां पर डिफाइन करेंगे तो यहां पर होल्डर भी आएगा अब उसके बाद में यह जो एंगल हैं हम इसकी मसीनिंग करते हैं इसके लिए पर क्लिक करना एक वार कि यहां पर लेरा टॉप सेंटर ऑफ मोडल बॉक्स तो इसका सेंटर यहां प्यार है तो हम इसको यहां पर लाना चाहते हैं है हम इसको एक्स मैं मूव कर देंगे है है यहां पर आगे है अब वहाँ पर नहीं करके किसी लेना है तो हम यहां से करेंगे डिफाइन और यहां से हम करेंगे और गिन कहां पूछ रहा है अम यहां रखना है तो हम और यहां ले लेंगे उसको एकस की डाइरेक्शन इधर रोई की इधर कि अभी जेट हमारे नीचे की डियरेक्शन में जा रहे तो हम इसको फिलिप करेंगे करेंगे के इंगल पर हमारा प्रेस है उतने इंगल पर जेड अटमेटिक है अब फेस्ट करें तो भी तिल्ड हो जाएगा नौर्म प्टू करके देख सकते हैं उसके बाद हमें से प्रोफाइल ओप्रेशन लेते हैं यहां से कोडिनेक्ट चलेट में पोजिशन टू निव यूमेट्री यह यूमेट्री लेते हैं यहां से इसको नो है ओके अब टूल सेलेक्ट है हम वही फेस्ट में लेते हैं इसको एक वार में कटिंग करतेंगे इसको लेवल यहां पर हम वाय स्टॉक करेंगे हैं आटोमेटिक अपर लेवल ले लेगा इसको पर फाइल डेप्थ इस फेस्ट पर किलिक कर देंगे हैं के इसको टेक्नोलोजी अंदर हम देखेंगे कटर लेप्ट राइट करना पड़ेगा इसको के यहां पर जीग जैक लिंक यहां पर टेंजेंट शेमेज इसके बाद सेवेंट कल्कुलेट करते हैं कि एक कट ले ले रहा है क्योंकि मैंने डेप्थ में वहां पर डिफाइन नहीं कि है डेप्थ ऑफ कट अब एक कट में यह भी करके देखते हैं कि में लेट कि मशीन स्मुलेशन कि अधिक अधिक एंगल पर जितने भी एंगल पर जुकना थे हो गया है कि इसके बाद देड़ सिधा आएगा उपर से कटिंग करतेगा कि इस तरह से इसमें डेप्थ देते हैं कि फ्रणीध यह प्रणीधड देविच उनका ह् चूर्णीध ट्रणान जन में यह एफन करते हैंग कृना久 यह लिए कि यह लंका हैंवी ट्रणीध कृटुल pig ट्रणीध कि मिआर उफ यहथे आचिंछे सुड़। कि यहां से रूंड करेंगे कि आज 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 अज़ी प्रॉड़म आ रहा है हम यहां से स्क्रॉल के द्वारा इसको हम चला के देख सकते हैं कि यह चीक जैके में उप्रेशन चल रहे हैं यहां से रूंड करना एक और प्रसलो चल रहे हैं तो फाइव एक्सिस में किसी भी एंगल पर कवे भी मतलब टूडियो ऑप्रेशन से भी कई वार 3D का काम कर सकते हैं अब इसमें चारो साइट की मसिनिंग कर सकते हैं तो उसके लिए यहां पर कोडिनेट मेनेजर एक और कोडिनेट एड़ करके जिदर भी काम करना है इसमें जड़ इस तरफ से रहेगा इसको कर देते हैं और भी कहीं पर आड़ करना कोडिनेट उसके लिए यहां पर हम कर लेते हैं तो फाइव एक्सिस में सबसे इंपॉर्टेंट है वह सेटप है सेटप में किस तरह से क्या करना है वह आप जोब ही हिसाब से वहां पर वेलू देंगे कर सकते हैं और बाकी इसको हम एचेस भी ना सकते हैं और 3D से भी बना सकते हैं और जो हमारे पास 3 एक्सिस होता तो लेकिन 5 एक और में यह नॉर्मल प्रोफाइल ऑप्रेशन से बन गया है इसको राइट क्लिक आप इसको इसको सॉलिड़िवरिभाई में भी सेमलेट करके इसको में टेल चेक करते हैं यह स्टॉक छोड़ रहा है क्या इस तरह से चल रहा है अब देख सब्सक्राइब प्रेंट्स आज के लिए नेक्स्ट वीडियो में हम फाइवक के सेमल्टेनेस तूलपात बनेंगे अलग जोग के वीडियो देखने के लिए थैंक वीडियो अच्छा लगा तो लाइट सब्सक्राइब एंड सेर जरूर करें झाल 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 झाल